नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Atharv Verma है और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसे कुछ जेमस्टोन्स बताऊंगा जिन्हें आप शुक्र देव के उपरत्न की तरह पहन सकते हो। तो पहला जो स्टोन है वो है ओपल। अब ओपल में दो टाइप के ओपल आते हैं, पहला आता है प्लेन ओपल, दूसरा आता है फायर ओपल। इसके अलावा जो दूसरा स्टोन है वो है वाइट सफ़ायर यानी कि सफ़ेद पुखराज, तो आप सफ़ेद पुखराज को भी पहन सकते हो। तीसरा है वाइट जिरकॉन, चौथा है वाइट टोपास और पांचवा है स्फटिक। ये पांचों स्टोन यानी कि opal, white sapphire, white zircon, white topaz और स्फटिक, इन पांचों ही स्टोन में से आप कोई एक स्टोन को धारण कर सकते हो। ये पांचों के स्टोन्स जो हैं ये शुक्रदेव के उपरत्न की तरह काम करेंगे और आपको रिजल्ट देंगे और आपके जो शुक्रदेव है उसको और ज़्यादा पावरफुल बनाएंगे। अब ये पांचों आपको एक साथ नहीं पहनने हैं, इन पांचों में से जो एक आपको अच्छा लगे आप वो पहन सकते हो। अब इसमें अलग-अलग जो है प्राइस रेंज है, तो आप अपने बजट के हिसाब से इन पांचों में से कोई एक स्टोन को धारण कर सकते हो शुक्रदेव के उपरत्न की तरह। अगर किसी एस्ट्रोलॉजर ने आपको डायमंड पहनने की सलाह दी है तो इन पांचों में से आप कोई एक स्टोन पहन सकते हो अगर आपका बजट डायमंड पहनने का नहीं है तो। अगर आपका बजट डायमंड पहनने का है तो आप डायमंड पहनिए, लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि मैं डायमंड में अभी इन्वेस्ट करना नहीं चाहता हूँ या फिर मेरा बजट डायमंड लायक नहीं है, तो आप इन पांचों में से कोई एक उपरत्न को धारण कर सकते हो। ये पांचों स्टोन्स जो हैं ये शुक्रदेव के उपरत्न की कैटेगरी में आते हैं। अब इसमें जो है अलग-अलग प्राइस रेंज है, मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ मार्केट के हिसाब से। जो वाइट टोपाज और स्फटिक है ये थोड़ा सा सस्ते आते हैं अगर कंपैरिजन करा जाए सफ़ेद पुखराज, फायर ओपल और वाइट जिरकॉन से तो। तो ये तीन स्टोन्स जो हैं थोड़े से महंगे आते हैं और ये जो दो स्टोन्स हैं यानी कि वाइट टोपाज और स्फटिक ये थोड़े से सस्ते आते हैं। तो ये मार्केट के हिसाब से जो है प्राइसिंग है, तो आप अपने हिसाब से अपने बजट के हिसाब से देख सकते हो कि आपके बजट में कौन सा जो उपरत्न है वो सूट कर रहा है और आप वो उपरत्न को धारण कर सकते हो और अपने शुक्रदेव को पावरफुल बना सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आप कोई भी जेमस्टोन रुद्राक्ष हमसे लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल या फिर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में एक नए और फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.